मैं Dr. Bhama Agarwal आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ।
आइए प्यारे बच्चों, आज हम ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक का अध्ययन शुरू करते हैं। इस नाटक के अध्ययन से पूर्व इसे सरल और सहज बनाने के लिए हमें इसकी भूमिका को समझना होगा, जो इस प्रकार है। ध्रुवस्वामिनी नाटक छायावादी साहित्यकार जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है, जो 1933 में प्रकाशित हुआ। यह भारतीय इतिहास के स्वर्ण युग गुप्त काल की पृष्ठभूमि को लेकर रचा गया। इसमें पुरुष सत्तात्मक समाज के शोषण के विरुद्ध नारी के विद्रोह द्वारा उसके अस्तित्व, अस्मिता, अधिकार, अनुचित विवाह से मोक्ष तथा पुनर्लगन की समस्या का समाधान प्रस्तुत किया गया है। यहाँ समुद्रगुप्त की मृत्यु से लेकर चंद्रगुप्त के राजा बनने तक के समय के घटनाक्रम को तीन भागों में विभाजित किया गया है। पात्र सूची: ध्रुवस्वामिनी, मंदाकिनी, कोमा, चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शिखर स्वामी, पुरोहित, शकराज, खिंगिल, मिहिरदेव, सामंत कुमार, शक सामंत, प्रतिहारी, प्रहरी, दासी, कुबड़ा, बोना, हिजड़ा, नर्तकियां। प्रथम अंक इस प्रकार है। स्मरणीय बिंदु नंबर एक, प्रथम अंक का आरंभ पर्वतीय प्रदेश में रामगुप्त के युद्ध शिविर में ध्रुवस्वामिनी के प्रवेश से होता है। नंबर दो, यह विजय अभियान केवल बहाना है। वास्तव में ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति भावों का पता लगाना है। नंबर तीन, इस कार्य के लिए रामगुप्त ने अपनी बहन मंदाकिनी को दासी के रूप में नियुक्त किया है, जो अपने उद्देश्य में सफल होती है। अर्थात वो ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति कोमल भाव हैं, यह जान लेती है। नंबर चार, अयोग्य, कमजोर तथा विलासी रामगुप्त महामंत्री शिखर स्वामी के षड्यंत्र द्वारा गुप्त साम्राज्य तथा ध्रुवस्वामिनी दोनों को प्राप्त करता है, इसलिए हमेशा सशंकित रहता है, सशंकित डरा हुआ। नंबर पाँच, रामगुप्त की अयोग्यता को जानकर शकराज उसे घेर कर युद्ध के लिए ललकारता है। नंबर छह, रस विलास में डूबा रामगुप्त कोई उत्तर नहीं देता तो शकराज दो शर्तों के साथ संधि प्रस्ताव भिजवाता है अथवा भेज देता है। नंबर सात, शर्त के अनुसार ध्रुवस्वामिनी अपने लिए तथा गुप्त सामंतों की पत्नियां शक सरदारों के लिए मांगी जाती हैं। नंबर आठ, गुप्त वंशीय प्रतिष्ठा के विरुद्ध रामगुप्त संधि की शर्त स्वीकार कर लेता है। नंबर नौ, ध्रुवस्वामिनी अपनी प्रतिष्ठा की रक्षा के लिए रामगुप्त से प्रार्थना करती है, मगर वह इसके लिए तैयार नहीं होता। नंबर दस, शिखर स्वामी कहता है कि राज्य और राजा की रक्षा हर वस्तु देकर होनी चाहिए। नंबर ग्यारह, असहाय ध्रुवस्वामिनी सम्मान की रक्षा के लिए आत्महत्या को तत्पर होती है। उसी समय चंद्रगुप्त आकर उसे बचा लेता है। नंबर बारह, चंद्रगुप्त स्वयं ध्रुवस्वामिनी के रूप में सामंत कुमारों को साथ लेकर शकराज से इस अपमानजनक शर्त का बदला लेना चाहता है, मगर ध्रुवस्वामिनी उसे ऐसा करने से रोकती है। नंबर तेरह, अंत में चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी व सामंत कुमारों को लेकर शकराज के पास जाता है। नंबर चौदह, चंद्रगुप्त की बहन मंदाकिनी के ओजस्वी गीत के साथ सब प्रस्थान करते हैं और पर्दा गिरता है। आइए प्यारे बच्चों, अब हम इस नाटक के पदों की व्याख्या कर उसे समझने की कोशिश करते हैं।
पद संख्या चौबीस, रामगुप्त सशंक कह दूं, सोचा तो है मैंने, परंतु क्या तुम उसका समर्थन करोगे? शिखर स्वामी, यदि नीति युक्त हुआ तो अवश्य समर्थन करूंगा। सबके विरुद्ध रहने पर भी स्वर्गीय आर्य समुद्रगुप्त की इच्छा के प्रतिकूल मैंने ही आपका समर्थन किया था। नीति सिद्धांत के आधार पर ज्येष्ठ राजपुत्र को। प्रसंग, प्रस्तुत गद्यांश छायावादी साहित्यकार श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित ध्रुवस्वामिनी नामक नाटक के प्रथम अंक से लिया गया है। संदर्भ, यहाँ नाटककार श्री जयशंकर प्रसाद जी उस घटना का उल्लेख कर रहे हैं जिसमें शकराज संधि प्रस्ताव भेजकर ध्रुवस्वामिनी व सामंत कुमारों की पत्नी को उपहार में माँगता है। तो शिखर स्वामी रामगुप्त के साथ इस विषय पर मंत्रणा करने के लिए आया है, लेकिन रामगुप्त अपने कायरता और अयोग्यता के कारण महारानी को उपहार में देकर युद्ध से बचने की योजना बनाता है और अपनी इसी योजना में शिखर स्वामी के समर्थन के विषय में जानने के लिए पूछता है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार। रामगुप्त शशंक शक करते हुए संदेह के साथ कह दूँ, बता दूँ, सोचा तो है मैंने कि मैंने विचार किया है, परंतु अब यह सोच रहा हूँ कि आप उसका समर्थन करेंगे अथवा नहीं करेंगे। शिखर स्वामी जो स्वयं स्वार्थ और दुष्प्रवृत्तियों से भरा हुआ है, वह कहने लगा, यदि नीति युक्त हुआ तो अवश्य समर्थन करूँगा, कि यदि नीति के अनुसार वह बात सही हुई तो मैं जरूर आपका सहयोग दूँगा। शिखर स्वामी रामगुप्त को अपने दबाव में लेने के लिए, उसे यह जताने के लिए कि वही रामगुप्त का सच्चा हितैषी है, इसलिए कहता है कि सबके विरुद्ध रहने पर भी स्वर्गीय आर्य समुद्रगुप्त की आज्ञा के प्रतिकूल मैंने ही आपका समर्थन किया था कि आपको सिंहासन पर बैठाने में कोई भी प्रसन्न नहीं था, किसी की भी इच्छा नहीं थी। यहाँ तक कि स्वयं आर्य समुद्रगुप्त भी आपको सिंहासन देने के हक में नहीं थी, लेकिन एक अकेला मैं था जिसने सबके विरोध का सामना किया और आपको सिंहासन पर बैठाया, क्योंकि मेरे अनुसार नीति सिद्धांत के आधार पर ज्येष्ठ राजपुत्र को कि नीति के अनुसार कि राजा का सबसे बड़ा पुत्र ही उसका उत्तराधिकारी बनता है, और मैंने उसी नीति सिद्धांत का पालन करते हुए आपको राज सिंहासन दिलाया।
आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ रामगुप्त जो अयोग्य और कायर है, शकराज से घिरा होने पर संधि की शर्त महारानी को व सामंत कुमारों की पत्नी को उपहार में देने की बात को मानने के लिए तैयार हो जाता है और उसमें शिखर स्वामी का समर्थन चाहता है। इसलिए वह संदेह से भरकर उनसे पूछता है कि मेरी क्या योजना है, आप कहें तो मैं आपको बता दूं। मैंने इस समस्या से बचने का, इस युद्ध से टलने का एक उपाय सोच रखा है, परंतु क्या तुम मेरे उस उपाय का, मेरी उस सलाह का समर्थन करोगे? शिखर स्वामी रामगुप्त को कहता है कि यदि नीतियुक्त हुआ तो अवश्य समर्थन करूंगा कि यदि आपके द्वारा रखा गया प्रस्ताव, आपके द्वारा दिया गया समाधान नीति सिद्धांत के अनुसार मानने योग्य होगा तो मैं अवश्य मानूंगा, क्योंकि आपको सिंहासन पर बैठाने में पूरे गुप्त साम्राज्य में कोई भी इच्छुक नहीं था, सब आपके विरुद्ध थे। यहां तक कि स्वयं स्वर्गीय महाराज समुद्रगुप्त भी आपको सिंहासन देने के हक में नहीं थे। लेकिन मैंने सबका विरोध झेलकर केवल नीति सिद्धांत का पालन करते हुए आपको राजगद्दी पर बैठाया, क्योंकि नीति सिद्धांत के अनुसार कुल का सबसे बड़ा पुत्र ही पिता का उत्तराधिकारी होता है। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का उद्देश्य है कि शिखर स्वामी जो निजी स्वार्थों और निजी हितों में खोया हुआ है और रामगुप्त अयोग्य व कायर है, अतः इस अपमानजनक शर्त को नीति सिद्धांत के आवरण से ढककर अपनी कमजोरियों को छिपा लेना चाहते हैं। विशेष, यहाँ शिखर स्वामी व रामगुप्त के चरित्र की कमजोरियों का उद्घाटन हुआ है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, लक्षणा शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली का आयोजन है, अनुभूति परक बिंब का सफल प्रयोग हुआ है।
पद संख्या 25 रामगुप्त बात काटकर, वह तो वह तो मैं जानता हूँ, किंतु इस समय जो प्रश्न सामने आया है उस पर विचार करना चाहिए। तुम तो जानते हो कि मेरी इस विजय यात्रा का कोई गुप्त उद्देश्य है, उसकी सफलता भी सामने दिखाई पड़ रही है। हाँ, थोड़ा सा साहस चाहिए। शिखर स्वामी, वह क्या? प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ उस घटना का उल्लेख किया गया है जिसमें शकों द्वारा भेजे गए संधि प्रस्ताव को रामगुप्त अपनी योजना के अनुसार स्वीकार करने को तत्पर है और वह उसमें शिखर स्वामी का समर्थन चाहता है। इसलिए रामगुप्त शिखर स्वामी से कहता है कि व्याख्या शब्दों के अर्थ साथ साथ रामगुप्त बात काटकर, वह तो वह तो मैं जानता हूं कि रामगुप्त शिखर स्वामी की बात को बीच में ही रोक देता है और कहता है कि हे अमात्य, मैं ये जानता हूं कि तुमने सबका विरोध झेलकर मुझे गुप्त साम्राज्य दिलाया है, किंतु इस समय जो प्रश्न सामने आया है, परंतु अब शक द्वारा भेजे गए संधि प्रस्ताव में जो प्रश्न हमारे सामने खड़ा हुआ है, यह समय उसी पर सोचने का है, उसी पर विचार करने का है। और जैसा कि शिखर स्वामी और रामगुप्त दोनों एक जैसे स्वार्थ से भरे हुए इंसान हैं और जिनके लिए अपने हित से बड़ा कोई सिद्धांत नहीं है, उसी राज की बात करता हुआ रामगुप्त कहता है, तुम तो जानते हो कि मेरी इस विजय यात्रा का कोई गुप्त उद्देश्य है कि मैंने यह विजय अभियान वास्तव में दिग्विजय के लिए नहीं चलाया है। यहाँ रामगुप्त का संकेत शिखर स्वामी को यह है कि तुम जानते हो मैं ध्रुवस्वामिनी के मन में छिपे चंद्रगुप्त के प्रति भावों को जानने के लिए इस विजय अभियान का बहाना बनाकर इस पर्वतीय प्रदेश में आया हूं। उसकी सफलता भी सामने दिखाई पड़ रही है कि मुझे उसमें सफलता भी प्राप्त हो गई है। अर्थात मैं जान चुका हूं कि ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति अभी भी प्रेम है, स्नेह है, अपनापन है। हाँ, थोड़ा सा साहस चाहिए कि यह जो मेरी योजना है, यह जो समाधान मैंने ढूंढा है, यह जो उपाय मैं करना चाहता हूं, उसके लिए हमें थोड़ा साहस अवश्य बटोरना पड़ेगा। शिखर स्वामी, वह क्या कि आपकी योजना क्या है जिसके लिए हमें विशेष साहस की आवश्यकता है। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं।
यहाँ रामगुप्त जब शिखर स्वामी उसे याद दिलाने की कोशिश करता है कि गुप्त साम्राज्य का राज्य आपको मैंने सारे गुप्त वंश का विरोध झेल कर दिलाया है, तो रामगुप्त उसकी बात को बीच में ही काट कर कहता है, इस बात को मैं बड़ी अच्छी प्रकार से जानता हूं, परंतु इस समय जो हमारे सामने शक द्वारा भेजे गए संधि प्रस्ताव के अनुसार प्रश्न बनकर खड़ा हुआ है, यह समय उस पर विचार करने का है, उस पर सोचने का है। तुम तो यह भी बहुत अच्छी तरह से जानते हो कि यह विजय अभियान वास्तव में दिग्विजय के लिए नहीं है। यह मैंने ध्रुवस्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त के प्रति छिपे हुए भावों को जानने के लिए यहाँ युद्ध शिविर के बहाने पर्वतीय प्रदेश में हम ठहरे हुए हैं और उसकी सफलता भी सामने दिखाई पड़ रही है कि मैं उस योजना में सफल भी हुआ हूं। अर्थात अब जान चुका हूं कि ध्रुवस्वामिनी अभी भी चंद्रगुप्त से प्रेम करती है, उसके हृदय में उसके प्रति कोमल भाव है, अपनापन है, स्नेह है। हाँ, जो उपाय, जो समाधान मैंने सोचा है उसके लिए हमें थोड़ा साहस अवश्य बटोरना पड़ेगा। शिखर स्वामी, वह क्या कि आपकी ऐसी कौन सी योजना है, बताइए। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि रामगुप्त जैसा अयोग्य और कायर व्यक्ति युद्ध करने का साहस नहीं रखता है और ना ही सच्चाई से टकराने की उसमें हिम्मत है। इसलिए वह षड्यंत्र, कुचक्र और अपनी चालों के माध्यम से ही अपनी कमजोरियों को छिपाने की कोशिश करता है। विशेष, यहाँ रामगुप्त के चरित्र की कमजोरियों का उद्घाटन हुआ है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, लक्षणा शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली का अनुकरण है, अनुभूति परक बिंब का सफल प्रयोग हुआ है। पद संख्या 26, रामगुप्त शकदूत संधि के लिए जो प्रमाण चाहता है उसे अस्वीकार न करना चाहिए। ऐसा करने से इस संकट के बहाने जितनी विरोधी प्रकृतियां हैं उन सबको हम लोग सहज में ही हटा सकेंगे। शिखर स्वामी, भविष्य के लिए यह चाहे अच्छा हो, किंतु इस समय तो हमको बहुत से विघ्नों का सामना करना पड़ेगा।
प्रसंग पूर्ववत संदर्भ। यहाँ रामगुप्त शक राज के द्वारा भेजी गई शर्मनाक संधि की शर्त को स्वीकार करने के लिए तत्पर है। वह समझता है कि ध्रुवस्वामिनी को शकराज के पास भेजने से उसके भीतर और बाहर के दोनों प्रकार के शत्रुओं का एक साथ दमन हो जाएगा और अपनी इसी प्रकार की योजना का उद्घाटन वह शिखर स्वामी से करता हुआ कहता है कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार रामगुप्त शक दूत संधि के लिए जो प्रमाण चाहता है। रामगुप्त शिखर स्वामी को कहने लगा कि शकराज द्वारा भेजा गया दूत संधि की जो शर्त लेकर आया है, हमें वह अस्वीकार नहीं करनी चाहिए। अर्थात उनके द्वारा उपहार में मांगी गई ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की पत्नियाँ उन्हें उपहार में दे देनी चाहिए। ऐसा करने से शकराज हम पर चढ़ाई नहीं करेगा, आक्रमण नहीं करेगा और हम शकों की बर्बरता से, उनकी कठोरता से बच जाएँगे। और इस प्रकार यदि हम ध्रुवस्वामिनी को शकराज के पास भेज देते हैं तो ध्रुवस्वामिनी चंद्रगुप्त से प्रेम नहीं कर पाएगी और न ही चंद्रगुप्त के साथ मिलकर कोई कुचक्र अथवा षड्यंत्र के माध्यम से मुझे इस राजगद्दी से नहीं हटा पाएगी। ऐसे में हम शकराज और चंद्रगुप्त दोनों से सुरक्षित हो जाएँगे। ऐसा करने से इस संकट के बहाने जितनी विरोधी प्रकृतियाँ हैं उन सबको हम लोग सहज में ही हटा सकेंगे कि यदि हम शकराज द्वारा भेजी गई इस शर्त को स्वीकार कर लेते हैं तो इस समय गुप्त साम्राज्य पर आए हुए संकट का विघ्न का बहाना बनाकर हम हमारे विरोध में जितनी भी शक्तियाँ हैं, जो भी भावी विपत्तियाँ हमारे सामने आ सकती हैं, हम उन्हें बड़ी आसानी से अपने रास्ते से हटा सकते हैं। शिखर स्वामी, भविष्य के लिए चाहे अच्छा हो कि भविष्य में बेशक इसका परिणाम हमारे हित में हो, हमारे फायदे में हो, इस समय तो हमको बहुत से विघ्नों का सामना करना पड़ेगा, परंतु अब जो स्थिति है इस समय हमें इस संधि की शर्त को स्वीकार कर ध्रुवदेवी तथा सामंतों की पत्नियों को राजी करना कोई आसान कार्य नहीं होगा। हमें बहुत सारी मुसीबत और चालों का सहारा लेकर इस कार्य को पूर्ण करना होगा।
अन्यथा यह कार्य करना सरल नहीं हो सकता। आइए बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ रामगुप्त शकराज द्वारा भेजी गई संधि की शर्मनाक शर्त को स्वीकार करने की बात शिखर स्वामी के समक्ष रखते हुए कहता है कि शकदूत संधि के लिए जो प्रमाण चाहता है कि शकराज ने अपने दूत के माध्यम से संधि की जो शर्त रखी है उसके अनुसार वह अपने लिए ध्रुवस्वामिनी और शक सामंतों के लिए मगध सामंतों की पत्नियों को चाहता है। हमें यह प्रस्ताव या यह संधि की शर्त अस्वीकार न करनी चाहिए, उसे मान लेना चाहिए। हम यदि इस प्रकार ध्रुवस्वामिनी को शकराज को उपहार में दे देते हैं तो हम शकराज के द्वारा किए जाने वाले आक्रमण में उसकी बर्बरता से, उसकी कठोरता से सुरक्षित बच जाएँगे। और दूसरी तरफ जब ध्रुवस्वामिनी गुप्त साम्राज्य में नहीं रहेगी तो वह चंद्रगुप्त से मिल नहीं पाएगी, प्रेम नहीं कर पाएगी और भविष्य में ये दोनों मिलकर कोई षड्यंत्र रचकर हमें गुप्त साम्राज्य से अलग कर दें, इस खतरे से भी हम सुरक्षित हो जाएँगे। और इस संधि की शर्त को स्वीकार करने से हमारे भीतर और बाहर के सभी शत्रु एक साथ परास्त हो जाएँगे और हम उन्हें बड़ी आसानी से अपने रास्ते से हटा सकेंगे और हम सुरक्षित रह पाएँगे। शिखर स्वामी इसका उत्तर देते हुए कहता है, भविष्य के लिए यह चाहे अच्छा हो, परंतु इस समय ध्रुव देवी को तथा मगध सामंतों की पत्नियों को मनाने के लिए हमें बहुत अधिक संकटों का, मुसीबतों का, विपत्तियों का सामना करना पड़ेगा। यह कार्य इतना सरल और सहज नहीं है। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि शिखर स्वामी और रामगुप्त दोनों ही दुष्चरित्र, कायर और षड्यंत्रकारी प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। अतः निजी स्वार्थ की पूर्ति के लिए वो अपना और गुप्त साम्राज्य के सम्मान को भी ताक पर रखने से पीछे नहीं हटते हैं। विशेष, यहाँ रामगुप्त और शिखर स्वामी की दुष्प्रवृत्ति को उजागर किया गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, व्यंजना शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली है, अनुभूति परक बिंब का सफल प्रयोग हुआ है।
पद संख्या सत्ताईस, रामगुप्त हंसकर, तब तुम्हारी बुद्धि कब काम आवेगी? और हाँ, चंद्रगुप्त के मनोभाव का कुछ पता लगा? शिखर स्वामी, कोई नई बात तो नहीं। रामगुप्त, मैं देखता हूं कि मुझे पहले अपने अंतःपुर के ही विद्रोह का दमन करना होगा। निश्वास लेकर ध्रुव देवी के हृदय में चंद्रगुप्त की आकांक्षा धीरे धीरे जाग रही है। प्रसंग पूर्ववत संदर्भ, यहाँ उस घटना का उल्लेख है जिसमें रामगुप्त और शिखर स्वामी दोनों मिलकर ध्रुव स्वामिनी व मगध सामंतों की पत्नियों को शकराज को सौंपने के लिए तैयार हैं और वो इस कार्य को किस प्रकार संपन्न किया जाए दोनों ही मंत्रणा कर रहे हैं। उसी के विषय में लेखक लिखते हैं कि व्याख्या, शब्दों के अर्थ आवश्यकता के अनुसार रामगुप्त हंसता है। तब तुम्हारी बुद्धि कब काम आवेगी कि तुम इस कार्य को मुश्किल बता रहे हो? तुम तो नीति शास्त्र के ज्ञाता हो, तो अपनी बुद्धि से कोई न कोई नीति की बात निकालकर इस शर्त को नीति के आवरण से ढक दो। और हाँ, चंद्रगुप्त के मनोभाव का कुछ पता लगा कि क्या आप चंद्रगुप्त के मन में ध्रुव स्वामिनी के प्रति कैसे भाव हैं और वो आजकल क्या आचरण कर रहा है, क्या तुम गुप्त रूप से उसका पता लगा सके? शिखर स्वामी, कोई नई बात तो नहीं कि शिखर स्वामी कहने लगा कि यह कोई नई बात तो नहीं है महाराज, इसके विषय में आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि चंद्रगुप्त ध्रुव स्वामिनी का अत्यधिक सम्मान करता है। उसके हृदय में भी ध्रुव स्वामिनी के लिए आदर है, स्नेह है, प्यार है। रामगुप्त, मैं देखता हूं कि मुझे पहले अपने अंतःपुर के ही विद्रोह का दमन करना होगा। कि रामगुप्त कहने लगा, अब मुझे यह बात समझ में आ रही है कि मुझे शकराज से पहले अपने घर में जो विद्रोह तैयार हो रहा है, ध्रुव स्वामिनी और चंद्रगुप्त के प्रेम के रूप में पल रहा है, मुझे पहले वही समाप्त करना होगा। अर्थात कहने का भाव यह है कि रामगुप्त चाहता है कि ध्रुव स्वामिनी को उपहार में देकर चंद्रगुप्त की भावना को और उसकी शक्ति को तोड़ दिया जाए तथा ध्रुव स्वामिनी को भी शकराज के पास भेजकर उसके हृदय से चंद्रगुप्त की छवि मिटा दी जाए। निश्वास लेकर, लंबा सांस लेते हुए ध्रुव देवी के हृदय में चंद्रगुप्त की आकांक्षा धीरे धीरे जाग रही है कि ध्रुव देवी धीरे धीरे अपने मन में चंद्रगुप्त की प्राप्ति की इच्छा और सपना संजोए हुए हैं। न जाने कब वो अपने इस भाव को पूर्ण कर ले और मेरे लिए, गुप्त साम्राज्य के लिए, गुप्त राजगद्दी के लिए वह कोई खतरा उत्पन्न कर दे। आइए प्यारे बच्चों, एक बार फिर इस पद की व्याख्या करते हैं। यहाँ रामगुप्त हंसकर शिखर स्वामी से कहता है कि तब तुम्हारी बुद्धि कब काम आवेगी कि इस बात को, इस शर्त को स्वीकार हम कर रहे हैं कि फिर तुम्हारा वो नीति सिद्धांत, तुम्हारी वो नीति की बातें और तुम्हारी बुद्धि की चालबाजियां कब काम आएंगी यदि तुम ध्रुवस्वामिनी और मगध सामंतों की पत्नियों को उपहार में जाने के लिए तैयार न कर पाओ तो। और हाँ, एक बात और बताइए कि क्या आप चंद्रगुप्त के मन में ध्रुवस्वामिनी के प्रति छिपे हुए भावों को जान सके? क्या उसके आचरण और कार्यों पर नजर रख पाए? आपको उसके विषय में क्या पता चला? शिखर स्वामी, कोई नई बात तो नहीं कि चंद्रगुप्त ध्रुवस्वामिनी से प्रेम करता है, स्नेह करता है, उसका आदर करता है। यह बात कोई नई तो नहीं है। महाराज, आप इसके विषय में बहुत अच्छे से जानते हैं। तब रामगुप्त कहने लगा, मैं देखता हूं कि मुझे पहले अपने अंतःपुर के, अंतःपुर महल कि मुझे सबसे पहले दमन माने दबाना, विद्रोह माने विरोध, कि मुझे ऐसा लगता है कि शकराज को शांत करने से पहले मुझे अपने ही महल में छिपे हुए मेरे प्रति विद्रोह के भावों को दबाना होगा, कुचलना होगा। अर्थात कहने का भाव यह है कि ध्रुवस्वामिनी और चंद्रगुप्त एक दूसरे के प्रति जो प्यार के भाव पाले हुए हैं, यदि मैं इन दोनों को अलग-अलग कर दूं तो ये कोई षड्यंत्र या कुचक्र के द्वारा मुझसे गुप्त साम्राज्य की राजगद्दी नहीं छीन पाएंगे और न ही मेरे जीवन को कोई खतरा इनसे रहेगा। निश्वास लेकर, लंबी सांस छोड़कर ध्रुव देवी के हृदय में चंद्रगुप्त की आकांक्षा धीरे धीरे जाग रही है कि ध्रुव स्वामिनी के हृदय में चंद्रगुप्त की प्राप्ति की इच्छा धीरे धीरे बढ़ रही है, विकसित हो रही है। अर्थात कहने का भाव यह है कि ध्रुव स्वामिनी भी स्वतंत्र रूप से चंद्रगुप्त के प्रति अपने प्यार को स्वीकार कर रही है, अतः वो कभी भी मेरे लिए खतरा उत्पन्न कर सकती है। भावार्थ, यहाँ नाटककार के कहने का भाव यह है कि रामगुप्त अपनी इस कमजोरी को नीति सिद्धांत के पर्दे से ढककर अपने स्वार्थों को पूर्ण करना चाहता है। विशेष, यहाँ रामगुप्त और शिखर स्वामी के षड्यंत्रकारी भावों पर प्रकाश डाला गया है। शुद्ध साहित्यिक खड़ी बोली है, तत्सम प्रधान शब्दावली है, लक्षणा शब्द शक्ति है, प्रसाद गुण है, संवादात्मक शैली है, अनुभूति परक बिंब का सफल प्रयोग हुआ है। आज की कक्षा में प्यारे बच्चों इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। पिछली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आशा है पढ़ा गया विषय आपको समझ में आया होगा। अपने भाव व विचार कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। आपका दिन और जीवन मंगलमय हो। इसी शुभकामना के साथ आभार, धन्यवाद।